तो गाइस इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके BA second year fourth semester geography यानी भूगोल के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। तो यदि आपने हमारे इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है बाकी सब्जेक्ट के, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बेल आइकन का जो बटन है उसे दबाएं और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो इसमें पहले चैप्टर का नाम क्या है हमारे आ, दिया गया है पहला चैप्टर आर्थिक भूगोल का अर्थ और अवधारणा और दृष्टिकोण। चलिए पहले क्वेश्चन की बात करते हैं हम। पहला क्वेश्चन दिया है मानव की जीवन जीविका जीव हाँ जीविकोपार्जन की विधियों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानता एवं विषमता का अध्ययन आर्थिक भूगोल करता है। परिभाषा किसने दिया है? परिभाषा आर ई मर्फी में दिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल विभिन्न प्रदेशों में पृथ्वी की संसाधनता तथा मनुष्य के आर्थिक कार्यों के अन्याय क्रियाओं का अध्ययन एवं विशेषकर उसे उत्पन्न परिणामों की व्याख्या करता है। उक्त परिभाषा किसकी है? रुडोल्फ वेटजन्स की है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किसके अनुसार मानव अपनी विभिन्न क्रियाओं द्वारा वातावरण में किस प्रकार समायोजन करता है? आर्थिक भूगोल का प्रमुख विषय क्या है? क्लीम ने दिया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल में वातावरण के तत्व तथा राजनीतिक व आर्थिक दशाओं में के मध्य संबंधों की व्याख्या की जाती है। कथन किसका है? कथन जोन्स का है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। हर एक क्वेश्चन को बारीक तरीके से पढ़ने का प्रयास करेंगे आप सब और हम आपको समझाएंगे। तो आर्थिक भूगोल मानव के वातावरण से संबंध में मानव के आर्थिक जीवन का अध्ययन करता है। यह परिभाषा किसकी है? परिभाषा प्रोफेसर जिम रमेन का है। किसका है? जिम रमेन का है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल मानव के जीवों जीवोकोपार्जन यानी जीवन पार्जन के साधनों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानताओं तथा असमानताओं का अध्ययन करता है। यह विचार निम्न में से किसका है, यानी किस भूगोल शास्त्री का है? तो आर ई मर्फी का है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल में विश्व के विभिन्न भागों की उन विशेषताओं तथा विशेषताओं का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है जिनका वस्तुओं के उत्पादन पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। उक्त कथन निम्न में से किसका है? तो किसका है? गौटज का है। किसका है? गौटज। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
आर्थिक भूगोल की वह शाखा जिसके अंतर्गत मानव द्वारा उत्पादित विभिन्न वस्तुओं तथा उत्पादों के व्यापार व विनिमय संबंधी क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। यह कथन किसका है? यह कथन वाणिज्य भूगोल का है। ऑप्शन यानी यह कथन वाणिज्य भूगोल में से लिया गया है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल की उस शाखा को क्या कहते हैं जिसमें शिकार करना, भोजन संग्रहण करना, पशु चारणता, मत्स्य पालन, वनों की लकड़ी काटना तथा प्राचीन पद्धति से कृषि जैसे व्यवसायों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? प्राथमिक उद्योगों का भूगोल कहलाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। विश्व के विभिन्न भागों में पाए जाने वाले कृषि, खनिज एवं औद्योगिक साधनों के उत्पादन, वितरण और उपभोग, वाणिज्य, व्यवसाय, परिवहन के भागों में या परिवहन के भागों के समुचित अध्ययन को उत्तरी अमेरिका में क्या कहते हैं? भौगोलिक अर्थशास्त्र कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। यदि आप क्वेश्चन को पूरा पढ़ेंगे या समझेंगे तभी आपको आंसर समझ में आएगा। आर्थिक भूगोल परिवर्तनशील है जिसका केंद्र बिंदु क्या है? मनुष्य और स्थान। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल की जीवन रेखाएं कही जाती हैं, इनमें से सभी को कही जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल की शाखा नहीं है तो राजनीतिक भूगोल यह हमारे आर्थिक भूगोल की शाखा नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। प्राकृतिक संपत्ति है तो इनमें से प्राकृतिक संपत्ति क्या है? वन्य पदार्थ है, कृषि पदार्थ है, खनिज पदार्थ, ये तीनों क्या है? प्राकृतिक संपत्ति हैं, यानी भगवान के द्वारा बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक भूगोल का विकास सर्वप्रथम किस रूप में हुआ था? आर्थिक भूगोल का विकास यानी कि आर्थिक भूगोल जो भी कब आया था तो वाणिज्य भूगोल के रूप में इसका विकास हुआ। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अठारह सौ बयासी में ईस्वी में आर्थिक भूगोल से पृथक वाणिज्य भूगोल की परिभाषा प्रस्तुत किसने की थी? गोतज ने किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अर्थतंत्र का भूवैन्यासिक, अर्थतंत्र का भूवैन्यासिक संगठन होता है, सतत परिवर्तनशील होता है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। अर्थतंत्र पर आधारित प्रावैधिकी निर्भर है। अर्थतंत्र पर आधारित प्रावैधिकी निर्भर है, किस पर निर्भर है? ऊर्जा के उपयोग एवं नियंत्रण पर निर्भर है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। भूगोल को क्षेत्रीय विषमता का अध्ययन करने वाला विषय बताया है। भूगोल को क्षेत्रीय विषमता का अध्ययन करने वाला विषय बताया है, किसने बताया है? कार्ल सावर और हार्टो हार्टेशोर्न ने बताया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इन्होंने भूगोल को भूगोल को क्षेत्रीय विषमता का अध्ययन करने का वाला विषय बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान आर्थिक भूगोल से संबंधित नहीं है? डेविस। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है।
आर्थिक भूगोल का विकास सर्वप्रथम किस रूप में हुआ है? आर्थिक भूगोल का विकास सर्वप्रथम वाणिज्यिक भूगोल के रूप में हुआ है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। सन उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक जियोग्राफी और हाँ जियोग्राफी डेसवेल्थडेल जो कि आर्थिक भूगोल का विकास वाणिज्य भूगोल के रूप में करने में सहायक थी। इसके लेखक कौन थे? एंड्री थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। तो अभी तक हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और हमारे telegram channel Aman Gkains से जुड़िए। आर्थिक भूगोल किस विषय की शाखा है? मानव भूगोल की शाखा है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र है क्या है? उपयुक्त वाणित वर्णित तीनों ही हैं। ऑप्शन नंबर क्या है? डी यानी तीनों। आर्थिक भूगोल मनुष्य के जीवों जीविकोपार्जन की विधियों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानता एवं विषमता का अध्ययन करता है। किसकी यह कथन किसका है? आर ई मर्फी का है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल क्या है? आर्थिक क्रियाओं की प्रादेशिक भिन्नताओं का अध्ययन करता है हमारा आर्थिक भूगोल। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आ, निम्न में से कौन सा आर्थिक भूगोल के उद्देश्य का बोध कराता है? यह मानव की आर्थिक क्रियाओं पर भौतिक वातावरण के प्रभावों का अध्ययन करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आर्थिक भूगोल को सुपरिभाषित करता है? तो कौन करता है? ऑप्शन नंबर डी, यह आर्थिक क्रियाओं के अंतर्प्रदेशीय एवं प्र, प्र, यह प्रदेशांतरिक कार्यारण कार्यकारण अंतर संबंधों का अध्ययन करता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र निम्न में से आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र निम्न के अध्ययन को शामिल नहीं करता है। किसको? जनसंख्या वितरण। ऑप्शन नंबर के सी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र निम्नलिखित के अध्ययन को स्थापित करता है। कथन किसका है? सॉरी, आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र निम्नलिखित में से किस अध्ययन को स्थापित करता है या किस निम्नलिखित के अध्ययन को स्थापित करता है? मृदाओं मृदाओं का वितरण यानी मृतकों का वितरण। ऑप्शन नंबर क्या है? ए इसका राइट आंसर है। सॉरी, मृदाओं यानी मिट्टी का वितरण। क्या है? मृदाओं का मतलब होता है मिट्टी, ठीक है, मृत्यु नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय भूगोलवेताओं का ध्यान सर्वप्रथम आकर्षित किया जनसंख्या भूगोल पर। आर्थिक भूगोल से संबंधित शाखा नहीं है। अधिवास भूगोल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आधुनिक आर्थिक भूगोल के जनक माने जाते हैं चिल्स चिल्म्स माने जाते हैं। क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है।
आर्थिक भूगोल मानव की जीवोपार्जन की विधियां की समानता एवं विषमता का अध्ययन करता है। यह परिभाषा किसने दी थी? यह परिभाषा आर ई मर्फी ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। निम्नांकित में से जो आर्थिक भूगोल की शाखा नहीं है वह क्या है? राजनीतिक भूगोल। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल के अध्ययन का प्रमुख विषय क्या है? मानव तथा उसकी उत्पादन, उपभोग और वितरण संबंधी क्रियाएं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। भूगोल में अवस्थित यह अवस्थिक संप्रदाय के प्रतिनिधि हैं तो कौन है? पीटर हेंगेट है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत उन सब भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन आता है जो वस्तुओं की उत्पत्ति, उनके विनिमय एवं स्थानांतरण पर प्रभाव डालती हैं। यह विचार किसके हैं? यानी यह विचार किस भूगोल देवता का है? तो चीसोल्स का है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी शाखा आर्थिक भूगोल से संबंधित नहीं है? सामाजिक भूगोल। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल का विकास सर्वप्रथम किस रूप में हुआ था? आर्थिक भूगोल का विकास सर्वप्रथम वाणिज्यिक भूगोल के रूप में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल मानव की किन क्रियाओं का अध्ययन करता है? आर्थिक भूगोल मानव की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। एक साधन के रूप में कृषि क्षेत्र निम्नलिखित में से किस एक समवर्ग के समंग हाँ सवर्ग के संबंधित है? तो सामान्य सुलभ। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत विश्व के विभिन्न क्षेत्रों की उन विशेषताओं का वैज्ञानिक विश्लेषण किया जाता है जिनका वस्तु उत्पादन पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। यह परिभाषा किसकी है? गोर्टस के द्वारा दी गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक भूगोल के क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा तथ्य शामिल है? तो उपयुक्त में से सभी। एडवर्थ एल उलमेन ने क्षेत्र एवं क्षेत्रीय अन्योन्य क्रिया को बताया है। भौगोलिक अध्ययन दूरी की धुरी को बताया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। खुदरा यानी कि रिटेलिंग व्यापार जो एक तृतीयक व्यवसाय है के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तीव्र गति से विकसित हो रहा है व्यवसाय। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुलेमित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी चतुर्थक उत्पादन क्रियाएं सुनहरी कॉलर श्रमिक, यह का कथन क्या है? गलत है। विश्व आर्थिक क्लैम्प दिया है कॉम्प्लेक्स की संकल्पना दी है। विश्व आर्थिक कॉम्प्लेक्स की संकल्पना किसने दी है? हेंगेट ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है।
आर्थिक भूगोल उत्पादक व्यवसायों का अध्ययन करता है, यह परिभाषा किसकी है? जोन्स का है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। मानव के प्राथमिक व्यवसाय में जो सम्मिलित नहीं है वह क्या है? व्यापार। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में कौन सा कार्य अपहरण आर्थिक क्रियाओं के अंतर्गत आता है? उत्खनन। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। निम्न में कौन सी चतुर्थक क्रिया नहीं है? तो आयात निर्यात, यह एक प्रकार की चतुर्थक क्रिया नहीं है। निम्न में से कौन मानव द्वितीयक क्रिया है? निम्न में कौन मानव की द्वितीयक क्रिया है? उद्योग धंधे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चतुर्थक व्यवसाय में जो सम्मिलित नहीं है वह क्या है? चतुर्थक व्यवसाय में जो सम्मिलित नहीं है वह प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो I hope ये महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी 54 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके B A second year fourth semester geography भूगोल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखिएगा। एग्जाम देने से पहले इस क्वेश्चन को एक बार जरूर से देख कर जाएँ। तो धन्यवाद, best of luck, next video मिलते हैं।